नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तुला राशि वालों, आप लोगों के जीवन में 23 जनवरी सुबह सात बजे से जिंदगी भर का सवाल है, इसलिए सारे कार्यों को छोड़कर वीडियो सबसे पहले देखें, क्योंकि तुला राशि के लोगों की कुंडली में सूर्य का राशि परिवर्तन, मंगल का राशि परिवर्तन, बुध का राशि परिवर्तन हो चुका है और कई प्रकार के दुर्लभ संयोगों का निर्माण भी आप लोगों की कुंडली में बनने के कारण आप लोगों को बड़ी मुसीबतों से जूझना पड़ सकता है। कई प्रकार की समस्याओं से भी आप लोगों को सामना करना पड़ सकता है। ऐसे वक्त में आप लोगों को सतर्क रहने की, सावधान रहने की और विशेष रूप से कार्य को करने की जरूरत रहेंगी। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सके।
शनिदेव जी की कृपा से आप अपने जीवन में कई बड़े शुभ कार्य को कर सकते हैं। आपकी मुलाकात किसी पुराने मित्र से होंगी। लंबेट के साथ बाहर जाने के मौसम में आप मन बना सकते हैं। परिवार वालों के साथ आप घर पर ही मूवी देखने का प्लान बना सकते हैं। आप कोई नया व्यापार व्यवसाय का प्रारंभ कर सकते हैं जिनसे कि आपको भविष्य में फायदे होंगे। आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत रहेगा। करियर में नए मौके मिल सकते हैं। आर्थिक स्थितियों में बदलाव होंगे। निवेश के लिए आपका समय आपके फेवर में रह सकता है। आप अपने स्वास्थ्य की देखभाल जरूर करें। आपको बिकोला की समस्याएं हो सकती हैं, ऐसे में खूब पानी पिया करें। आप लोगों को अपने जीवन में शनिदेव जी की कृपा से बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं। आपको लव मीटर के अनुसार आपके लव लाइफ में भी अनेक प्रकार के अच्छे अच्छे बदलाव देखने को मिलेंगे। आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकता है। आप अपने जीवन में अनेक प्रकार की परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आपका समय शुरू हो चुका है। आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद कर सकोगे। आपके जीवन में उतनी ही तेजी से प्रगति होंगे और नए रास्ते खुल सकते हैं। समाज में आप नई मिसाल को स्थापित कर सकते हैं। शिक्षा, नौकरी और कार्य क्षेत्र में किया गया प्रयास आपको सफलता दिलवाएगा। बार बार लगातार किया गया प्रयास भी आपके लिए लाइफ चेंजिंग साबित होंगे। किसी के बहकावे में आकर कोई भी महत्वपूर्ण फैसला बिल्कुल भी न करें। गणेश भगवान की कृपा से आने वाला समय आपके जीवन में बुलंदियों को छूने में आपको सफलता हासिल होंगे। आप अपने जीवन में वृद्धि कर सकते हैं। व्यापार व्यवसाय में उन्नति कर सकते हैं। धन लाभ अवश्य होंगे। आपको खोया हुआ प्यार भी वापस मिल सकता है। आपके रिश्तों में मिठास सकती है। समाज में मान सम्मान बढ़ सकता है। आपका आने वाला समय बहुत शुभ रहेगा। आपको भविष्य में अच्छे परिणाम हासिल हो सकते हैं। आर्थिक आपको आर्थिक धन लाभ हो सकता है। आमदनी के अच्छे स्रोत भी हासिल होंगे। नए लोगों से मुलाकात हो सकती हैं। आप लोगों को धन प्राप्ति का योग बन रहा है। नए प्रेमी प्रेमिका के संबंध बेहतर होंगे। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं कारगर साबित होंगी और आप अपने व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में निरंतर उपलब्धियों को प्राप्त कर सकते हैं। आपके जीवन का हर एक क्षण सुहावना हो उठेगा और भगवान शनिदेव जी की कृपा से आपके जीवन में आपको विशेष और अनोखी खुशखबरी मिल सकती है। आप अपने कार्य क्षेत्र में कई प्रकार के शुभ और अच्छे कार्य को कर सकते हैं। आपको कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होंगी, रुका वधन भी वापस मिल सकता है। आपके द्वारा ज़िम्मेदारी से भरा उठाया गया कदम भी आपको तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा। आपको इस समय धैर्य रखना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी हो सकता है। आप समय का आनंद लें। धन लाभ का योग बेहद ही आवश्यक हो सकते हैं। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में बढ़ोतरी होने से आपको लाभ मिल सकता है। परिवार में माता पिता का सहयोग आपको सबसे अधिक मिलेंगे, जिसके कारण आप अपने व्यापार व्यवसाय को नए लेवल पर ले जाने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने की अवश्य कोशिश करें। आपको शिक्षा के क्षेत्र में कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। विद्यार्थी वर्ग के लोगों को प्रतियोगी परीक्षा में परिणाम शत प्रतिशत प्राप्त हो। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में बड़ा चमत्कार होने वाला है। आप अपने दुख तकलीफें समस्याओं से भी छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आपका आने वाला समय काफ़ी शुभ और काफ़ी लाभकारी रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में किया गया आपके लिए मेहनत भी आपको काफ़ी उचित परिणाम दिलाने वाला है। तथा आप लोगों को बताना चाहेंगे कि भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में नई खुशियाँ दस्तक दे सकती हैं। आपके दुखों का अंत होगा। आपको अपना सच्चा प्यार मिलने से कोई नहीं रोक सकता। लव लाइफ के मामले में किए गए प्रयास भी सफल होंगे। जीवन साथी के बीच आपके रिश्तों में मधुरता आ सकती हैं। प्रेमिका की जिद पर आप किसी रोमांटिक स्थल पर घूमने जा सकते हैं। आप अपने साथी से सच्चे प्यार का अनुभव कर सकते हैं। पार्टनर की तरफ़ से भी आपको शारीरिक और मानसिक सुकून की प्राप्ति होंगी, जिनसे आपका मन काफ़ी प्रसन्न होंगे। आपके जीवन में नई सफलताएँ मिलने के योग हैं। आपको अपने सभी कार्यों में पारिवारिक सहयोग मिलेगा। आपको बिज़नेस के व्यापार में अचानक से लाभ हो सकता है। आपको सभी तरह के कर्जों से छुटकारा मिल सकता है। व्यापार और व्यवसाय में उन्नति के योग बन रहे हैं। नौकरी पेशा वाले लोगों को उनकी नौकरी में उनके सहयोगियों का पूरा साथ मिलेगा और नौकरी में तरक्की की संभावना के योग बन रहे हैं। परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। आपको उच्च पदों की प्राप्ति होने की प्रबल संभावना है। आपके पास समय की अधिकता रह सकते हैं। आपका समय मौज मस्ती में निकलने वाला है। शनिदेव के आशीर्वाद से आप अपने सभी कार्यों में सफलता को प्राप्त करने वाले हैं तथा परिवार की आर्थिक स्थिति को मज़बूत करने का प्रयास कर सकते हैं। व्यापार व्यवसाय में आपको बेशुमार धन की प्राप्ति होने वाली है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त करने वाले हैं। आपके जीवन में खुशियों का आगमन होने वाला है। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने कामकाज की योजनाओं को पूरा कर सकते हैं। आप सभी योजनाओं पर धैर्य से काम लेंगे। आपके द्वारा की गई मेहनत का अच्छा लाभ मिल सकता है। अचानक आपको लाभ के कई अवसर हासिल हो सकते हैं। घर में किसी खास मेहमान का आगमन हो सकता है, जिनसे घर परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। आपके धन दौलत में इजाफा हो सकता है। आप कई प्रकार के दुख तकलीफें और समस्याओं से भी छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आपके दुख दर्द भी दूर हो सकते हैं। आपकी किस्मत बदलने वाली है। महालक्ष्मी आप लोगों पर मेहरबान होने वाली हैं, जिनके कारण आप लोगों को धन की प्राप्ति बहुत ही जल्द होंगी। खासतौर पर जो लोग व्यापारी वर्ग के जातक हैं, उनको अपने व्यापारिक क्षेत्र में अच्छा मुनाफा मिल सकता है। आप धन का संचय करने में सफल होंगे। आपके धन में लगातार बढ़ोतरी होंगे। आपकी बनाई गई योजनाएँ सफल होंगे। कामकाज से जुड़े आपके कुछ बेहतर कार्य भी हो सकते हैं। बेहतर सहयोग भी आपको प्राप्त होने वाला है।
आपको अपने जीवन में सभी सुख सुविधाओं का लाभ भी प्राप्त होंगे। आपके धन दौलत में वृद्धि होंगी। आपके द्वारा की गई मेहनत रंग ला सकती हैं। कार्यस्थल पर बड़े अधिकारी भी आपसे खुश होंगे। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। संतान की ओर से आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। नौकरी और बिजनेस बढ़ाने के लिए नई प्लानिंग बना सकते हैं। धन की तंगियां भी अचानक से खत्म हो सकती हैं। रिश्तों और संबंधों में मधुरता रह सकते हैं। व्यापार में कुछ बड़ा सुधार कर सकते हैं। आपको विदेशों से शुभ समाचार की प्राप्ति होने वाली है। जय बिहार आपके जीवन में कई प्रकार के दुख तकलीफों और समस्याओं को दूर कर सकता है। भगवान श्री विष्णु जी की कृपा से कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होंगी। रुका हुआ धन भी वापस मिल सकता है। जिम्मेदारी भरा उठाया गया कदम भी आपको तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा। कुल मिलाकर आपको थोड़ा धैर्य जरूर रखने होंगे। आप इस समय का आनंद लें। धन लाभ का योग बन रहा है। व्यापार के क्षेत्र में बढ़ोतरी होने से लाभ मिल सकता है। परिवार में माता पिता का सहयोग आपको सबसे अधिक मिलेंगे, जिसके कारण आप अपने व्यापार को नए लेवल पर ले जाने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। क्रोध पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। वाहन को नियंत्रण होकर चलाने की अवश्य कोशिश करें। आपको शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी कामयाबी मिल सकती है। विद्यार्थी वर्ग के प्रतियोगी परीक्षाओं को परिणाम शत प्रतिशत प्राप्त होंगे। तो आपके जीवन में सूर्यदेव भी काफी बड़ा चमत्कार करने वाले हैं और उनकी भी कृपा के कारण आपके सभी परेशानियां दूर होंगी। भगवान श्री विष्णु जी की कृपा से आपके कार्यस्थल में बड़े अधिकारी भी आपसे प्रसन्न होंगे। विद्यार्थियों को मन पढ़ाई में लग सकता है। संतान की ओर से आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। नौकरी और बिजनेस में आप इन सभी चीजों में बढ़ाने का कोई बेहतर प्लानिंग कर सकते हैं। धन की तंगियां भी अचानक से खत्म होंगी। रिश्तों और तथा संबंधों में मधुरता आ सकती है।